तो यह तो किवल बहाना कर रहे हैं तो गुरु जी ने कहा कि इनका दिमाग सही करने के लिए मिटिंग बुलाई कि सुभा स्री भरत की महिमा को वे इने बता हुआ तो आप गुरु जी ने मंत्रियों की तरफ देखा कि आप तुमारे क्या विचारे संत के प्रती तो सुनते ही सारे मंत्रियों जो है उनका मस्तक नीचा हो गया अब इस सारे में गुरु जी इनके मन की बाद जानते और ये इनके मन की बाद जानते तो मंत्रियों ने मन ही मन में गलती स्युकार कर ले कि गुरु जी हमें एक्षमा करना इस संत को हम समझ नहीं पाए है भरत जी की महिमा का पार नहीं पा सकते हमें एक्षमा करिये अब स्री गुरुजी ने भरत लाली से कहा कि भरत आखिर में तुम चाहते किया हो अब तुम बताओ कि तुमारी इच्छा के अनुसार क्या करें तो भरत लाली ने कहा के गुरुजी आपनी दारुन दीनिता कहो सभ़ी सिरुनाई मैं अपने हिरदे की बात कहता हूँ गुरुजी के मेरे हिरदे में जो जलन हुई हो रही है ये जलन तभी सांत होगी जब स्री राम जी के चरणों में में पहुंचूंगा शीराम जी के चरणों के मैं दर्शन करूंगा तब ही मेरा हिरदे जो है उसकी जलन शांत होगी मेरा मन शांत होगा मैं जाओंगा मेरे भहिया को मना करके लेकर के आओंगा वो नहीं भी आएंगे तो भी चरण पकड़ करके लेकर के आओंगा और जवर जस्ति उन्हें सिंगासन पर बेठाऊंगा तभी मेरे हिर्दे की जलन सांत होगी तो मंत्रियों ने कहा कि हम भी चलेंगे गुरु जिन का हम भी चलेंगे प्रजा कहरी हम भी चलेंगे सारे जितने भी मंत्री संत्रियों का हम भी चलेंगे तो देखो शीराम जी तो सब को छोड़ करके चा रहे है लेकिन स्री भरतलाली संत है संत ने तो कहा कि सब नहीं सब को तो चलना ही है बलकि स्री राम जी की जितनी भी आयोध्या के चत्रुमनी सेना है सारी सेना भी साथ में चलेगी क्योंकि नियम है कि जिस समय राजा को तिलक किया जाता है तो उसके सेना की चावी भी उसको उसी समय सोपना पड़ता है तो सारी सेना प्रजा की आँखों में आसु आ जाएंगे तो सायद शीराम लोट करके आ जाएंगे इसलिए सब को चलना है तो सारी लोग रात्री भर त्यारी कर रहे है भरतलाल जी ने सुवा होते ही चार ऐसे पहरेदारों को रखा है जिसने रात्रे में सोते समय स्वप्न में भी अधर्म करने की कलपना नहीं की है ऐसे पहरेदारों को आयोध्या की रखवाली के लिए रखा और अब सारी लोगों के साथ में स्री भरतलाल जी चित्रकुड धाम के और प्रस्थान करते है सारी प्रजा है सेना है मेया केकई ने कोसल्या मेया से कहा कि दिदी मुझसे भरत बहुत नाराज है मुझसे वो रिष्टा तोर चुका है इसलिए वो मुझे नहीं ले जाएगा तो आप कहिए कि वो मुझे साथ में लेकर के चले तुसरी कोसलया मैया ने भरतलाली से कहा कि भरत केकई भी साथ में चलना चाहती है और मैं चाहती हूँ कि आ तुम उसके लिए पालकी सजाओ तुसरी भरतलाली ने कहा कि हाँ उनको तो सबसे पहली नंबर पर जाना चाहिए क्योंकि शायद वो रोएगी वो मनाएगी तो यह शी राम आएगे क्योंकि वन ही तो शी राम को उन्होंने दिया है इसलिये उनको तो पहले नंबर पर जाना चाहिए तीन पालक्या सजाई है और मैया आए उन पर बेठे और भरत लाली की यातरा चित्रकुड दाम के और प्रस्थान करती है भरत चले रे राजा राम को मना ले भरत चले रे राजा राम को मना ले भरत चले रे राजा राम को मना ले राम को मना ले अपने भाईया को मना ले भरत चले रे राजा राम को मना ले भरत चले रे रे राजा राम को मना राम को मना ले राम को मना ले राम दर्स की उरी अधिलासा राम दर्स की उरी अधिलासा बोले नयन प्रीम की भाईया बोले नयन प्रेम की भाईया राम साथी जल भरत चले राम राम साथी जल भरत चले राम राम साथी जल भरत चले राम साथी बुंद दिलों रत चले राम साथी जल भरत चले राम जी होगी जलारे जी की जरन मिताले जी होगी जलारे जी की जरन मिताले राम को मनाने अपने भाईया को मनाले राम को मनाने अपने भाईया को मनाले राम को मनाने, शिया राम को मनाने बरत चले रहे राजा राम को मनाने आप जड़ जड़ देवाना जड़ तो माँ दिवानमेल दिशम ह environments आप जड़ सफे विया देशना जड़ जड़ आप जड़िए ये दो जड़ेए गुशा भिवा क्या जा है मैंतर मीजचए लिक दो आपफ की दो लिदी ह को विदी करने आवधिरामे को अरी पड़े करिने प्रभुता प्रभु चरिनों में धरिने राजी तिलक के साज सजाके माताए चली संग प्रजाके राजा का अधिकार राजा को लो ताने राजा का अधिकार राजा को लो ताने राजा के वो ताने राजा के राजा को लो तो फिसना राजा का राजा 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 — जो तो तो ऊचली में हुआ हुआ है प्रतिमा जागे बिलागे कि जागत सतिमा तो कही सकई भरत की महिमा तो कही सकई भरत की सतिमा राम नाम की असुवन भारा राम नाम की असुवन भारा राम नाम की असुवन भारा रोम रोम प्रभु प्रीम निराला रोम रोम प्रभु प्रेम निराला राजा का अधिकार राजा को लोता ले वियोगी चलारे जिकी जरन में काले राम को मनाले सिता राम को मनाले राम को मनाले सिता राम को मनाले भरत चले रे राजा राम को मनाले राम को मनाले सिता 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 राम को मनाले बोली स्री भरतलाले की बेरे वाले बाबा की भरतलाली की यात्रा आगे वड़ी इधर स्री भरतलाली की सेना में चत्रुंगनी सेना है तो सेना में बहुत सारे गोड़े भी है तो गोडों के टापों की आवाज से जितने भी जंगल के पसो पक्षी है वो सब अस्त्वेस्तो गबरा गये बागने लगे तो जंगल में स्री निशाद महराजी रहते हैं उनके पास में जब सूचना गई तो निशाद महराजी ने जान लिया कि स्री भरतलाल जी का मन निश्चित रूप से ठीक नहीं है अगर वो शीराम को मनाने जाते तो अकेले जाते परंतु चत्रंगनी सेना को लेकर के जा रहे है इसका मतलब वो मनाने नहीं जा रहे है युद्ध करने के लिए जा रहे है तो सारी जितने भी कोल भिलो की छोटी सी टोली है निशाद महराजी ने इखटी की और निशाद महराजी ने सारे कोल भिलो से कहा कि भहिया लोगो आज स्री रामकाज करने का आउसर आ गया है देखो उदर से चत्रुमनी सेना लेकर कि स्री भरत जी आये है हम जानते कि भरत की सेना का सामना हम नहीं कर सकते फिर भी जब तक शरीर में प्राण है तब तक हर हालत में हम भरत की सेना को गंगा पार नहीं होने देंगे इसलिए भले ही छोटी टोलिया है लेकिन आत्म विश्वास बड़ा रखो और सारे लोगों को एक साथ हमारे साथ में चलना है और तिक्षन बाणों से स्री भरत लाली पर प्राहर करना है अब निशाद महराजी तो मिटिंग कर रहे है और कहा कि अगर अच्छे मन से आते तो भरत लाली अकले जाते पर चत्रमने सेना को ले करके जा रहे इसलिए पक्का युद करने के लिए ही जा रहे है अगर मर जाएंगे शीराम काज में तो देवता लोग ठाली लेकर के द्वार पर आएंगे आगवानी करने के लिए कि देखो राम काज में मरे है इनका स्वागत करो और अगर जीवित रहे गए तो शीराम जी का शिर्वाद मिलेगा कि मेरे काज में सब लोग मरे है इसलिए दोनों ही हाथ में लड़ू है इसलिए निर्भय हो करके मेरे साथ में चलो उसी समय एक छीक आ गई एक वेक्ति को तो निशाद महराजी ने पूछा कि छीक का क्या अर्थ है तो उसी समय एक बुजूर्ग वेक्ति ने निशाद महराजी से कहा कि भया छीक का अर्थ य है शरीर में कई सारी ऐसी चीज है जो सगून अपसकून अपने आप अटोमेटिक इसमें महसूस हो जाता है यह भगवान की देने इस शरीर को तो छीग जब अगर आजाए कहीं जा रहे हो तो कितना भी जरूरी है पांस मिट रूख जाओ पानी पीलो और उसके बाद में लाता है किछी का अगराय तो रूखो निशाद महाराजी से बुजूर्ग वेक्ति ने कहा कि आप भरत पर आकर्मन करने के लिए तो तयार हो गए हो पर भरत की मनोवर्ती का परिक्षन अगर नहीं किया है और उससे पहले उस पर बान चला दिया तो शीराम के क्रोत का भाज पर तयार किया है बोजन से बुर्वतों कि परोत्ति की पहचान होती है जैसा बोजन करेगा वैसे उसका मन बंता है और वह से उसकी विशाण बनते हैं निशाद महाराजी ने तीन टुकणियों में भोजन करा है एक में सतोगुण, एक में रजोगुण, एक में तमोगुण और मन में सोचा कि अगर सतोगुण वाली टोकनी जिसमें फले वो श्युकार करेंगे तो मैं समझ जाओंगा कि भरतलाली मनाने जा रहे है तो जब ये टोकनी श्युकार करेंगे फल वाली तो मैं आप लोगों की तरब मुस्कुरा दुआ तो आप सारे कोल भिल समझ जाना की मामला गरवड नहीं है और अगर उन्होंने तमोगुन वाली टोकनी स्युकार की मांस वाली तो मैं उंगली से इसाना कर दुआ तुम लोग बाणों को छोड़ देना बिलो ने का ठीक है और इदर निशाद महराजी टोकनी को ले करके आते हैं इदर रत पर स्री भरतलाली और भरतलाली के साथ में स्री वशीष्ट महराजी है और वशीष्ट महराजी का यह जब रत आगे बढ़ा तो निशाद महराजी ने दूर से देखा कि रत पर शी भरत जी तो है लेकिन उनके साथ में स्री वशिष्ट महराजी है और संत पर अगर हमारी परचाई भी गिरेगी तो इन्हें डबल इस्नान करना पड़ेगा तो इन्हें कौन फाल तुमें परिसान करे तो निशाद महराजी ने थोड़ा दूर से प्रणाम कर लिया और जैसे दूर से प बखर पर यहां पर रुके तो और यह निशाद स्री राम जी का सका इस ने राम जी की उस समय बहुत सेवा के है एक रातरी है है इसे स्ft part प्लाल जी ने सुना के राम जी के सखा है राम सखा सुने संदन त्यागा राम सखा चोले सगंदन त्यागा चले उतरी उम्गतिया नूरागा जाओ जाती जो नावे सुनाई जाओ जाती जो हत नावे सुनाई तिल ने जो आरमात महिलाई तिल जो हत नावे सुनाई तिल जो जो हत नावे सुनाई किन्धे जो आय मात महिलाई तीरे जो हालो बाते मही लाई राम सखा सुने संदनों प्यागा राम सखा सुने संदनों प्यागा चले उतरियों पिगतियनों रागा स्री राम सखा सुने में स्री भरतलाली को फिर भी देर लगी लेकिन भरतलाली को रत से उतर करके छलांग लगाने भी देर नहीं लगी दोड करके गए उस्री निशाद महराजी को जवर रिस्ति उठा करके अपने गले से लगा लिया अब इधर रत में वेटे वेटे गुरु जी कह रहे हैं कि देखो दुनिया में गुरु आगे रहते हैं चेला पीछे रहते हैं लेकिन आज उल्टा हो गया चेला आगे निकल गया और गुरु पीछे रह गया है स्री वशिष्ट महराजी सोच रहें कि मैं तो हमेशा यह मानता था कि यह निशाद है भील जाती का है अपवित्र है इसलिए मैं दूर रहूं लेकिन स्री भरत ने बता दिया कि गुरुजी जिस जिवातमा को साक्षाद स्री राम जी ने गले से लगा लिया है वो जिवातमा पवित्र कैसे हो सकता है वो तो परम पावन पवित्र हो गया है तो मेरा चेला ये बात पहचान गया और मैं अभी इसी अकड़ में रह गया कि वो भील है उसको में गले नहीं लगा सकता तो चेले ने जो बात जानना थी मुझे वो यह जान गया इसलिए भरत मैं आशिवात देता हूं कि तु सदेव आगे ही रहना सदेव विजय ही रहना भरतलाल जी ने निशाद महराजी को गले से लगाया लेकिन निशाद महराजी मन में सोच रहे कि भले आप मुझे गले लगाओ मैं आप पर विश्वास करने वाला नहीं हूँ स्री भरतलाली ने इशादा किया निशाद महराजी ने कि तीन टोकनिया पड़ी है इनमेंसे आप शिकार करूं तो स्री भरतलाली बुद्धी मान है इनों ने तुरन का शत्रूगन ये मुझे भोज़न नहीं दिया जा रहा है ये मेरी मती का परिक्षन किया जारा है कि तुम्हें फलवाली टोकनी श्वकार करो तो उस फलवाली टोकनी को भरतलाल जी ने शुकार किया और सत्रुगन थिश्वकार दभाव है इसलिए प्रसंद हो करके निशाद महराजी चर्णों में गिरने लगे बरतलाली ने उठा के गले से लगाया और का भया सब बात तुम तुम तुछ छोड़ो तुम वो इस्थान बताओ जिस इस्थान पर मेरे भया ने उस दिर विश्राम किया था स्री निशाद महराजी लेकर के गए अभी भी कुसा के चटाई निशाद महराजी ने हटाई नहीं थे स्री भरतलाली दोड करके आये उस चटाई पर लोट लगाने लगे उस पेड को गले से लगा लिया और नीचे सीताजी के चरणों के पायल के गुंगरू बिखर गये थे उन गुंगरूओं को उठा करके भरतलाल जी ने मस्तक पर रख लिये हैं नाचने लगते हैं और रोते भी है कि मेरी मा का क्या बिगाड़ा जो भईया को इस कुसा की चटाई पर सोने के लिए बाद भी कर दिया है सारे लोग मा के कई कोई गालिया बगते हैं और इधर स्री भरतलाल जी रात्री भर प्रतिक्षा करते करते बीट गई सुबा हुई गंगा के किनारे अनंत नाओ खड़ी है एक साथ स्री निशाद महराजी ने साब की विवस्था कर दी सारे लोगों को नाओ में बेठा करके एक साथ पार कर दिया और अब स्री भरतलाल जी सब से चरन हो वा सेवक का मस्तक होना चाहिए मुझे सीर के बल से आयोध्या से चल करके आना था गुरुजी लेकिन मेरा सामर्त नहीं था तो मैं यहां तक रत पर बेट करके आ गया लेकिन यहां पर अगर मैं रत पर बेट करके आ गया तो चल गया क्योंकि मेरे स्वामी भी यहां तक रत पर बेट करके आए लेकिन यहां से मेरा इश्वर पैदल गया है और अगर मैं रत पर बेट करके जाओंगा तो मेरे धर्म के विरुद होगा गुरुजी और अगर में समलोगों के सामने में चलूँगा तो मैया परेशान होगी इसलिए आप इन सब को आग्यांगे ले रहे हैं वशिष्ट महराजी सब को लेकर के प्रयाग राज पहुंचते हैं प्रयाग राज में सबने इश्णान क्या महरीशी बर्द्वाजी के आस्रम पहुंचे इधर प्रयाग राज के दर्शन करने के लिए सारी लोग लालाईते हैं लेकिन प्रयाग राज किनके भरत लाल जी के दर्शन के लिए है प्र्याग राज ने कहा कि सारे लोग मुझे में इस्नान करके तीर्थों के जल में आप और हमारे जैसे लोग जो भी इस्नान करते हैं तो तीर्थों का जल और भी गंदा करके आते हैं काला हो जाता है अब पवीत्र हो जाता है तो तीर्थ जल रोने लगे कि प्रभू हमारा शुद्धी करन कब होगा तो प्रभू ने कहा कि जब कुम्ब के महीने में संत महात्मा लोग आप पर डुपकी लगाएंगे आप में इस्नान करेंगे तब आपका जल जो है वो शुद्ध हो जाएगा पवित्र हो जाएगा तो आज प्रशन करोंगा तो मेरा उद्धार हो जाएगा इसलिए प्रयाग राज बार बार सुचते हैं कि वह भग्त जिनका दर्शन में करने के लिए लालाईत हुँ इधर स्री भरतलाली शत्रुवन्जी के साथ में जैसे प्रयाग राज में पहुंचते हैं तो भरतलाली को ने हमको दर्शन दे करके कृतार्त कर दिया भरतलाल जी के चरणों को प्रचालन करने के बाद में प्रयाग राज कहते हैं कि संसार के लोग तो दिन भरी मांगते रहते हैं पर आज ये कि भक्त अगर मुझसे मांगेगा ना तो मेरी वानी भी कृतार्त हो जाएगी मेरा जीव कुल का जो धर्म है मांगा वो भीक त्यागी नीज धर्मू आरत का ना कर ये तू करे मूं मांगा वीक त्यागी नीज धर्मू आरत का ना कर ये तू कर्मू आरत का ना कर ये तू कर्मू प्रयाग राज ने कहा कि आपको क्या चाहिए तो भरत लाली ने कहा कि है प्रयाग राज में अपने कूल का जो धर्म है जो कभी भी नहीं मांगने का धर्म है रगू उनसका नियम है कि वो कभी मांगते नहीं है पर मैं अपने उसकूल के नियम को तोड़ करके आपसे कुछ मांगता हूँ भीक मांगता हूँ